Hello everyone, Sarthak senior faculty abhimanu IAS। तो आज के हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वो क्या है, HCS 2024 के लिए what is the right time to start the preparation. See, normally क्या होता है, सभी के सभी क्या करते हैं, नोटिफिकेशन की वेट करते हैं। फिर नोटिफिकेशन आएगी, उसमें हम डेट्स देखेंगे, क्या डेट दी हुई है, उसके अकॉर्डिंग फिर हम स्टार्ट करेंगे, और जैसे ही एग्ज़ाम होगा उसके बाद फिर मेंस की वेट करेंगे अगर प्रिपरेशन क्लियर हो रहा है, और ये कहानी चलती रहती है। बट होता क्या है इसके अंदर, यहीं पर जो है 99% स्टूडेंट जो है इसी चीज़ की वजह से फेल हो जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ इसी स्ट्रेटेजी की वजह से कि वो नोटिफिकेशन की वेट करते रह जाते हैं। वो ये रियलाइज़ नहीं करते, दे डोंट रियलाइज दिस कि नोटिफिकेशन निकलने के बाद आपको टाइम कितना कम मिलता है। जैसी नोटिफिकेशन आया उसके बाद यूँ थोड़ी ना कि आपको 5-6 महीने दे देंगे वो एग्जाम के लिए, बहुत ही जल्दी एग्जाम ले लिया जाएगा विद इन 1 और 2 मंथ्स। तो क्या ये सही स्ट्रेटेजी है कि नोटिफिकेशन के लिए वेट करें अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करने के लिए, कि कोई पंडित जी आएंगे उसके बाद मुहूर्त निकालेंगे, जब नोटिफिकेशन आएगा पंडित जी आए, मुहूर्त निकाला और हमने प्रिपरेशन स्टार्ट करी। तो क्या ये सही है? Absolutely no. The answer is absolutely no. That is at not at all the right way to start your preparation. That is not at all the right time to start your preparation. यहीं पर आप सबसे बड़ी गलती करते हो। तो जब पहला स्टेप है आपका, क्या वहीं गलत होना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। तो आपको ये चीज़ डेफिनेटली पता होनी चाहिए कि प्रिपरेशन कब स्टार्ट करनी है। तो इसी के टॉपिक का आंसर को लिए, इसी टॉपिक के आंसर के लिए I am making this video कि when is the right time start the preparation for HCS। Now see, जो क्वेश्चन है उसका आंसर देने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि preparation of HCS is a marathon as well as a sprint. ये एक मैराथन भी है और एक स्प्रिंट भी है। वो कैसे? HCS जो है, ये जो प्रिपरेशन है, ये एक मैराथन भी है and it is also a sprint. अब यहाँ पर कंफ्यूजन, सर ये दोनों कैसे है? आपको अगर इसका आंसर मिल गया ना, आपको ये पता लग जाएगा आपको प्रिपरेशन कब स्टार्ट करनी है, अभी पता लगता है। पहले देखते हैं कि ये मैराथन कैसे है। अब HCS का जो पेपर है वो 3 स्टेजेस में है। Stage 1 which is prelims, right? के बाद अपना क्या है, stage 2 is mains, then comes the final stage, stage 3 interview.
जब आप इन तीनों स्टेजेस से, तीनों के तीनों स्टेजेस सक्सेसफुली पास करेंगे इन तीनों स्टेजेस को, only then you become an officer which is under HCS। आप एक, एक हरियाणा के अंदर एक सिविल सर्वेंट तब बनेंगे जब आप इन तीनों स्टेजेस को क्लियर करेंगे। And it is a time taking process because ये तीन स्टेज अपने आप में टाइम लेंगी, राइट right? अपने आप में इट्स ऑलमोस्ट एन ईयर, एक साल ऑलमोस्ट लग जाता है because of these stages itself. तो इस वे के अंदर क्या है, ये एक मैराथन है, तो आपको एक लंबी लड़ाई लड़नी पड़ती है थोड़ी, बिकॉज ये तीनों स्टेजेस क्लियर करनी है, आपको अपनी मेंटल स्टेबिलिटी मेंटेन करके रखनी है, कंटिन्यूसली हार्डवर्क करते रहना है, हर एक स्टेज के लिए डिफरेंट डिफरेंट कैपेबिलिटीज लगेंगी, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटेजीज लगेंगी, डिफरेंट चीज़ें चेक होंगी हर एक स्टेजेस के ऊपर, उसके अकॉर्डिंगली आपको प्रिपेयर करना पड़ता है, right. In that way it is a marathon. Now how is it a sprint, ये रियल क्वेश्चन है और इससे आपको आपका आंसर मिलेगा कि आपको प्रिपरेशन कब स्टार्ट करनी है। इसमें जो इंडिविजुअल स्टेजेस है ना, these individual stages, these prelims, then that's mains and then it is interview. जब आप एक इंडिविजुअल स्टेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हो कि लेट्स से प्रीलिम्स, तो यहाँ पे आपको प्रिपरेशन के लिए उतना टाइम नहीं मिल रहा है ऐसे इतना आप सोच रहे हो, पूरे प्रोसेस में बहुत लंबा टाइम है, बट जो इंडिविजुअल स्टेजेस है उसके लिए इतना टाइम नहीं लग रहा। नोटिफिकेशन आते ही फटाफट प्रीलिम्स ले लिया जाएगा दो महीने के अंदर, वो मेंस होगा जिसके अंदर चार पाँच महीने का टाइम आपको दिख रहा होगा, वो फिर इंटरव्यू होगा इसमें और भी टाइम दिख रहा होगा आपको। बट प्रीलिम्स उसके लिए आपको स्प्रिंट दौड़नी है। स्प्रिंट क्या होती है? बहुत ही फटाफट फास्ट रनिंग, जल्दी से जल्दी टाइम, कम टाइम के अंदर ज़्यादा चीज़ें कवर करनी, राइट, वो स्प्रिंट होती है। तो जो इंडिविजुअल स्टेजेस हैं ये अपने आप में क्या है, स्प्रिंट्स हैं। यहाँ पर आपको स्प्रिंट्स लगानी है, तेज दौड़ना है, बहुत ही स्पीड से, दिमाग को तेज रखते हुए, राइट। तो प्रीलिम्स वही सेम कहानी मेंस के लिए भी आएगी, वही सेम कहानी फिर इंटरव्यू के लिए भी आएगी। अपने आप में इंडिविजुअल स्टेजेस क्या है, स्प्रिंट्स की तरह। ओवरऑल प्रोसेस क्या है, मैराथन का। तो यहाँ से मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ, what I am trying to tell you is, आपको मैराथन सोच के नहीं चलना, आपको HCS की जो प्रिपरेशन है उसको मैराथन सोच के नहीं चलना कि बहुत टाइम पड़ा है हो जाएगा, नहीं, ये एक स्प्रिंट्स हैं, आपको स्प्रिंट्स लगानी है, छोटी छोटी फटाफट स्प्रिंट्स लगानी है, जल्दी से जल्दी चीज़ों को कवर करना है, फटाफट एक्शन लेना है, सोचने का टाइम नहीं है। आपके दिमाग में चलना चाहिए कि भाई मेरे को प्रीलिम्स के लिए चार महीने डेडिकेट करने हैं, फिर चाहे कभी भी नोटिफिकेशन आए, मेरे को एटलीस्ट चार महीने प्रीलिम्स के लिए डेडिकेटेडली फोकस करके चलना है। तो अब मैं आज से स्टार्ट करूं, अगले चार महीने तक, अगले चार महीने तक, within the next four months, चार महीने मुझे डेडिकेटेडली कम से कम, I am giving just your rough idea, चार महीने में एक रफली बता रहा हूँ आपको, four months I will be dedicating for prelims specific, मेरे को प्रीलिम्स करना है पहले, एक स्टेज कवर करनी है, फिर चाहे कभी भी हो। और मेंस के लिए भी लेट से मेरे को दो महीने मेंस के लिए भी अलग से देने हैं। फिर what I am trying to tell you कि छः महीने के अंदर अंदर, इन सिक्स मंथ्स, This is it is just a rough estimate that I am again telling you. मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, वो चीज़ें करनी कैसे हैं छः महीने के अंदर अंदर, फिर चाहे कभी भी नोटिफिकेशन हो, उसके बाद कभी भी एग्जाम हो रहा हो, लेकिन मेरे को एक कम से कम मेरे को इतना टारगेट लेके चलना है कि मेरा एक फिक्स टाइम ले लिया मैंने, मैं आज से और अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहा हूँ और अगले छः महीने तक, फिर चाहे कभी भी एग्जाम की डेट आए, उसके बाद कितनी मर्जी बार आए, तब मैं सिर्फ रिवीजन करूँगा। एटलीस्ट मेरा एक बार अच्छे से सिलेबस हो चुका होगा, मुझे वो टेंशन नहीं रहेगी, मैं ऑलरेडी बाकियों से अहेड रहूँगा फिर, राइट। अगर आप ये चीज़ कर लेंगे, you will be already be ahead of a lot of your competition, I can tell you. दुनिया इसी चक्कर में बैठी रह जाती है कि नोटिफिकेशन आएगी हम तब करेंगे, बट अगर आप ऐसे चलेंगे नोटिफिकेशन को ना वेट करते हुए, आप पहले से प्रिपेयर रहेंगे। अब यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जांपल देना चाहूँगा एक वॉरियर का। जो एक वॉरियर होता है, क्षत्रिय होता है, क्या वो ये वेट करता है कि सामने से मेरे पे कोई अटैक करे मैं तभी अपना हथियार लेके खड़ा रहूँ? नहीं ना, ते वो हमेशा के हमेशा खड़े रहते हैं ना, तैयार रहते हैं कि जब भी कोई अटैक करे हम फुल प्रिपरेशन मोड में है भाई, हम अटैक मार देंगे, हम डिफेंड कर लेंगे। वो ये वेट तो नहीं करते रहते ना कि सामने वाला बोलेगा, चेतावनी देगा, वार्निंग करेगा, तब हम प्रिपेयर करना आएंगे, हम आगे खड़े होएंगे, नहीं ना। दे ऑल द टाइम वो प्रिपेयर रहते हैं। हमारे सोल्जर्स बॉर्डर पे हर टाइम रहते हैं, वो ऐसा नहीं है कि वो पीछे आ जाते हैं, थोड़े टाइम के लिए ब्रेक लेते हैं, सामने कोई प्रॉब्लम दिखती है तभी जाते हैं बॉर्डर के ऊपर। तो आपको भी ये जो वॉर है एक, ये HCS की जो प्रिपरेशन है, it's kind of like a war, और आप एक वॉरियर की तरह हो, राइट। आपको एक लड़ाई लड़नी है अपने एक अच्छे, बहुत अच्छे करियर के लिए, तो उसके लिए हमेशा रेडी रहना है, वेट नहीं करना किसी चीज़ का, राइट। तो ये when is the right time, the right time is, when is the right time then, क्या समझ में आया आपको? The right time is now, the time is now, अभी सही टाइम है, कोई वो नहीं कल परसों नहीं। जैसे ही आपको समझ में आया लग जाओ प्रिपरेशन में, स्टार्ट करो, एग्जाम को एनालाइज करो, प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ, देखो कैसा पेपर आ रहा है, सिलेबस को उठाओ दोबारा, उसके बाद एनालिसिस करो, तो टॉपिक्स देखो कहाँ से कैसे करना है, एनसीईआरटीज देखो कैसे करनी है, राइट। एक अच्छी गाइडेंस के लिए जाओ कि कैसे कोई हमें गाइड करे अच्छी टेस्ट के बाद, राइट। तो दीज चीज थिंग्स शुड बी स्टार्टेड. अब आपको ये चीज़ें स्टार्ट कर देनी चाहिए, अब वेट नहीं करनी चाहिए। ऑल राइट, आई होप कि आपको इस चीज़ का आंसर ज़रूर मिल गया होगा कि what is the right time to start the preparation. See now the importance of starting the preparation at the right time, क्या फायदा होगा इसका? The most obvious thing is you will be ahead of a lot of your competition.
जो लोग सोचते रह जाते हैं वो सोचते ही रह जाते हैं। टाइम होता है इम्प्लीमेंटेशन का। जब जो बंदा सही टाइम पे सही एक्शन ले लेता है ना, वही हमेशा आगे रहता है। ये लाइफ का रूल है और यही चीज़ आपकी प्रिपरेशन पे भी वैलिड है। आप किसी से पूछ के भी देख लेना, किसी भी स्टूडेंट से जो कि कहीं ना कहीं HCS में इसी वजह से फेल हुआ होगा, भाई वो आपको यही बताएंगे, मोस्टली स्टूडेंट्स आपको यही बताएंगे यार हमने सही टाइम पे हमें गाइडेंस नहीं मिली, या हमने सही टाइम पे प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट करी, अगर हम थोड़ा पहले कर देते शायद हमारा एग्जाम क्लियर हो जाता आज। I am sure कि आपने ज़रूर सुना होगा किसी ना किसी स्टूडेंट, वो यही रीज़न है। तो क्या आप अपनी लाइफ में भी इस चीज़ का, अपनी जो प्रिपरेशन है, तब ये रीज़न बनना चाहते हैं कि ये रीज़न बने फेलियर का? नहीं ना, I sincerely hope कि आप ये नहीं चाहते होंगे। तो the importance of starting the preparation at the right time, इस सीधा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी ही हो गया होगा अब तक I guess. आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि राइट टाइम पे प्रिपरेशन स्टार्ट करने के कितने फ़ायदे हैं। आपको एक तो सबसे बड़ी बात, आपकी कहीं ना कहीं स्ट्रेस जो होता है प्रिपरेशन का वो कम हो जाएगा। आप ऑलरेडी एक बार सिलेबस कवर कर चुके होंगे तो नोटिफिकेशन के बाद आपको सिर्फ रिवीजन वाला पार्ट ज़्यादा करना होगा। You need to just revise revise revise, और जितनी ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतनी आपकी प्रिपरेशन क्या होगी, स्ट्रांग होती चली जाएगी, उतना कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, उतनी आपके एग्जाम क्लियर करने की प्रोबेबिलिटी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी drastically. I can definitely use the word drastic here. जब आप ऑलरेडी इतना सेल्फ प्रिपेयर रहेंगे, नोटिफिकेशन में ज़्यादा कुछ एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, तब आपके सिर्फ मॉक टेस्ट चलेंगे और रिवीजन चलेगी। ये तरीका होता है चीज़ों को करने का। ऑलराइट, तो with this I have one last information for you. Time की वेस्टेज ना करते हुए पहले इस एक बार इस फ्रेम को देखिए। Who all are these? These are the proud toppers, the proud HCS toppers from Abhimanyu IAS. इस, इस साल भी हमने 25 प्लस सिलेक्शन सिक्योर करे HCS exam के अंदर, और ये उनकी टेस्टिमनी है। You can ask these toppers, they themselves will tell you about Abhimanyu IAS, and we are very proud to tell you about these. और आप भी इसी फ्रेम का पार्ट बन सकते हैं अगर आप भी राइट टाइम पे राइट डिसीजन ले ले तो। It's up to you only. I am not saying anything else to you, I am not forcing you to any to do anything. आप अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। आप इस फ्रेम का पार्ट बनना चाहते हैं तो बिल्कुल बन सकते हैं, प्रोवाइडेड आप राइट टाइम पे राइट डिसीजन लीजिए। और उसी राइट टाइम पे राइट डिसीजन के लिए हमने आपके लिए एक ऑप्शन रखा है, which is the HCS offline batch. Abhimanyu IAS is starting an exclusive HCS offline batch from the auspicious day of Haryana Day, which is 1st November. हम आपके लिए एक और एक्सक्लूसिव HCS offline batch लेके आ रहे हैं, और इस बैच से रिलेटेड सारी की सारी कोई भी इंक्वायरी है, वो कुछ भी क्वेरी है, उसके लिए नीचे कॉन्टैक्ट नंबर है, सपोर्ट नंबर है, you can call on there. आप वहाँ पे कॉल कर सकते हैं और अपनी इंक्वायरीज को रिजॉल्व कर सकते हैं। एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, because specifically HCS के लिए बैच डेडिकेटेड किया जाएगा। और abhimanu IAS 25 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है इस इंस्टीट्यूट, More than 4800, rather I would say number, इससे बहुत बड़ा नंबर है, ये तो एक छोटा सा नंबर बताया मैंने आपको। We have been able to secure selections in the various state PCS exams, और यूपीएससी के अंदर भी हमारा बहुत बड़ा वो कंट्रीब्यूशन। बट अगर मैं स्टेट स्पेसिफिक की बात करूं तो 4800 प्लस सिलेक्शंस, 25 साल एक मायने रखता है एक एक्सपीरियंस, 25 साल कुछ होता है तभी हम इंडस्ट्री में सर्वाइव कर पा रहे हैं। हमारी टेस्टिमनी आपके सामने है। ऑलराइट, इस बैच को जितनी जल्दी हो सके, I would sincerely advise you, जितनी जल्दी हो सके enroll in this batch as soon as possible. Get your query resolved from the contact number. And with this, I wish you all best of luck for your future endeavors. All right, preparation start कर दीजिए, वेट नहीं करनी अब। अगर आप एक्चुअली अच्छे से क्लियर करना चाहते हैं, आप एक्चुअली एक सीरियस कैंडिडेट हैं, तो आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे, आप बिल्कुल भी वेट नहीं करेंगे। This I wish you all best of luck till our next video. Take care, thank you, bye bye.